आज आप देख रहे हैं मन्सा माता मंदिर जो खेतरी जैपुर मार्ग पर इस्थित है पपुर्णा ग्राम पंचायत में पढ़ता है कहते हैं कि यहाँ जो भी पूरी स्रद्धा से मा को रिजाते हैं मा का भजन पुजन करते हैं मा उनकी सब मन्सा पूरी करती है देखिए बहुत भव्य मंदिर है पहले यहां लाल और काले मूँ के बंदर बहुत थे जिसके चलते लोगों को बहुत परेशानी होती थी यह देखिए बड़ा सभागार है मंदिर का और यहां बड़े बड़े कारियकरम किये जाते हैं अब चारों तरफ जाली लगा दी गई हैं ताकि बंदर अंदर आके नुकसान नहीं करें और नहीं किसी स्रद्धालो को कोई सारी रिक नुकसान पहुचाएं पूरी तरह से य जाली बना दी गई हैं जिससे बिलकुल सुरक्षित हो गया है मंदिर किसी तरह क्या कोई जानवर अंदर नहीं आ सकता और काफी सीडियां चड़ करके उपर जाना पड़ता है माता के दरबार में देखिए यहां से देखे कितना रमनेक वातावरन कितने मनोरम द्रश्य विहंगम द्रश्य मंदिर के नीचे कभी बारे मासी नदी बैती थी अब बरसात नहीं होने से पिछले 20-25 साल से नदी सूख गई है औरना बारो में नदी में पानी रहता था देखिए माता का कितना भव्य दर्शन यह कितना भव्य मंदिर सेक्णों शेडियां उपर चड़ करके फिरिये माता का दरबार सजा हुआ है और कहते हैं कि पहले माता इस गुफा में परकट वी गुफा है देखिए उजारी जी से बाकी लोग बार से आते हैं जरिया मुम भव्य दर्शन करने के लिए जगए जगए से जाद जडुले करते हैं और कई सो साल पुराना है माता का मुझा तो पहले इस गुफा में परकट हुई माहा उसके पिर कैसे पता लगा पता है पहला नहीं है तो कितनी पीडियोंचे आपके यहां कुझा करें हैं पहला माह दो बाई यहां कितनी वैसे कितनी पीडियों से कर रहें पहले बाप दादा आशे वो भी करते रहें है अच्छा वह बाद नहों मालो भाई वह बाद मुआ आया है अच्छा आया है मैं करते रहें कितनी अच्छा में आया है अच्छां नहां आया है अच्छा आया है अच्छाइब मालो भाद एका है